Good day everyone, this is Shiraz coming at you through my YouTube channel and Facebook page The Instant English. तो आज गाइस मैं एक सीरीज़ ऑफ वीडियोस बनाने जा रहा हूँ Conditional Sentence के ऊपर। तो इंग्लिश में हमारे पास चार टाइप की कंडीशंस आती हैं। एक ज़ीरो कंडीशन आती है सबसे पहले, उसके बाद फर्स्ट कंडीशन, फिर सेकंड कंडीशन और फिर थर्ड कंडीशन, सॉरी चार <laughs> थर्ड कंडीशन। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि Conditional Sentence क्या होता है। आपने मतलब इंग्लिश में इस तरह के सीन देखे होंगे, मतलब लैंग्वेज में, उर्दू में भी, अगर ऐसे होगा तो वैसे होगा, अगर वो ऐसे करता है तो फिर वैसे होता है। ये जो अगर वाला सिस्टम है इसे कहते हैं Conditional Sentence. तो इंग्लिश में ये चार किस्म के Conditional Sentence है, zero, first, second and third. तो इस वीडियो में मैं Zero कंडीशन को एक्सप्लेन करूंगा और आपको ये बताऊंगा कि Conditional Sentence वगैरह क्या होते हैं। इसके बाद फिर मैं तीन और वीडियोस बनाऊंगा इस सीरीज़ में, फर्स्ट कंडीशन, सेकंड कंडीशन और थर्ड कंडीशन रिस्पेक्टिवली। तो चले हम स्क्रीन पे चलते हैं। तो गाइज़ हमेशा की तरह अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को तो instant english पे जाएं और इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का भी क्लिक करें। तो चले हम टॉपिक पे चलते हैं। तो जैसा कि मैंने कैटेगराइज़ की हुई हैं, इंग्लिश में चार टाइप के कंडीशंस होते हैं। एक ज़ीरो है, एक फर्स्ट है, सेकंड है और थर्ड है। और कभी कभार बाज़ औक़ात मिक्स कंडीशन भी आ जाती हैं, इस पर भी मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो ये है Conditional Sentence. इसमें दो क्लॉज होती हैं हमारे पास। सबसे पहले हमारे पास होती है if clause और उसके बाद हमारे पास आती है मेन क्लॉज। मेन क्लॉज को हम रिजल्ट क्लॉज भी कहते हैं। मसलन if I were you I would want to be an engineer. अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं इंजीनियर होना पसंद करता। ये है Conditional Sentence. अगर मैं होता तो वैसे होता, अगर ऐसे होता तो वैसे होता। ये Conditional Sentence है। तो बाज़ औक़ात मेन क्लॉज पहले आती है और if clause बाद में चली जाती है। और हम बाज़ औक़ात if clause में हम व्हेन का भी यूज़ करते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम if he use करें, व्हेन भी आती है। मसलन the iron expands when you heat it. जब आप लोहे को गर्म करते हैं तो ये फैलता है, एक्सपेंड होता है। इसके अलावा Conditional Sentence में बहुत सी इफ़ की जगह पे बहुत सी क्लॉजेज यूज़ हो सकती हैं, मसलन before, after, as well as, until. और इसके अलावा मैंने कुछ क्लॉजेज वीडियोस में मैंने यूज़ की हैं, उसको भी आप मेरी वीडियो देखें और वो भी आप फॉलो करें। तो ये है as soon as I get back I will marry.
<laughs> या जैसे ही मैं वापस आऊँगा तो मैं शादी करूँगा इंशाल्लाह। So the next example is don't move until I order. जब तक मैं हुक्म ना दूँ बिल्कुल ना हरकत करो। तो ये है Conditional Sentence. अगर ऐसे होता है तो वैसे होता है, अगर वो होगा तो ये होगा। ये है Conditional Sentence. तो चले हैं, आज का हमारा टॉपिक है ज़ीरो कंडीशन पे सबसे पहले बात करना। गाइस, ज़ीरो कंडीशन है वो हम डिस्कस करते हैं जनरल ट्रूथ को, मतलब एक चीज़ हकीकत है उसको हमने डिस्कस करना है ज़ीरो कंडीशन में। साइंटिफिक ट्रूथ है, मतलब किसी कोई साइंटिफिक रिसर्च वगैरह है, इस तरह की कोई चीज़ है जो मतलब सबको पता है भाई ये सच ही है, ये ऐसे ही होता है, ये काम ऐसे ही होता है, या आपके मुतल्लिक कोई हकीकत है, उस चीज़ को हम कंडीशन को एक्सप्लेन करने के लिए हम ज़ीरो कंडीशन को यूज़ करते हैं। तो ज़ीरो कंडीशन के पास हमारा सबसे पहले स्ट्रक्चर आएगा, हमने इफ़ और उसके बाद present simple indefinite, simple present या इंडेफिनेट प्रेजेंट, उसके बाद if clause में हमारे पास ये स्ट्रक्चर है और आगे रिजल्ट क्लॉज में, मेन क्लॉज में हमारे पास आएगा प्रेजेंट सिंपल। एग्जाम्पल पे हम चलते हैं। If you boil water it evaporates. जब आप पानी को उबालते हैं तो ये बुखारात बनता है, ये सबको पता है, ये एक नेचुरल ट्रूथ है, इसलिए हमने ज़ीरो कंडीशन में इसको रखा है। When I have time, जब मेरे पास वक्त होता है, I study English, मैं इंग्लिश स्टडी करता हूँ, मैं अंग्रेज़ी पढ़ता हूँ। ये मेरे बारे में एक ट्रूथ है जो मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, ये भी ज़ीरो कंडीशन में आएगा। We feel tired if we work too much, हम थकावट महसूस करते हैं जब हम बहुत ज़्यादा काम करें। तो गाइज़ ये मैंने तीन हैं, ये बिल्कुल ये देखें ना, अगर आप ज़ीरो कंडीशन में इसलिए रखा है कि ये जनरल ट्रूथ है अपने बारे में, और इसका स्ट्रक्चर आप याद करें, मतलब if plus present simple, और हमने अगली क्लास में भी मतलब रिजल्ट क्लास में भी हमने प्रेजेंट सिंपल ही यूज़ करना है। और ज़रूरी नहीं है कि मतलब if clause ही हमेशा पहले पे आए, हम रिजल्ट क्लास को, मेन क्लास को भी हम पहले पे शुरू में लिख सकते हैं, ये हम चेंज कर सकते हैं जैसा आप करना चाहें। तो ये हो गया भाई Zero Conditional Sentence. तो गाइस अगली वीडियो में मैं फर्स्ट कंडीशन पे एक्सप्लेन करूँगा, तो इसका जो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तब तक के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस वगैरह देखें, और इस वीडियो का जो है अपना PDF file, ये मैं नीचे लिंक मेरी वेबसाइट का है, उस पर आप जाके आप डाउनलोड वगैरह कर सकते हैं। तो गाइस बाय।